हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुरेंद्र शेखर और आपका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हमने रीजनिंग का भाग छः लिया है और इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हमने लिए हैं दोस्तों, जो कि I S P C S और ग्रुप सी, RAILWAY SSC और ग्रुप डी में बार बार पूछे जाते हैं दोस्तों। ये प्रश्न बीएड में भी कई बार पूछे जाने लगे हैं दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये हमारे। पहला प्रश्न है कि निम्न प्रश्न का सही सार्थक क्रम बताइए। निम्न प्रश्न का सही सार्थक क्रम बताइए। सही सार्थक क्रम हमें किसका बताना है? सही सार्थक क्रम बताना हमें चाबी, दरवाज़ा, ताला, कमरा और स्विच ऑन का सही सार्थक क्रम बताना कि इनमें से किसका सही सार्थक क्रम इनमें से कौन हो गई हमें बताना है दोस्तों। तो एक बार बता दूं कि इस वीडियो को यहीं पे रोक दें और स्वयं से इस प्रश्न को हल करने की कोशिश करें दोस्तों, क्योंकि जब इस प्रकार के प्रश्न परीक्षा में पूछे जाएं तो आप आसानी से इनका उत्तर दे पाएंगे दोस्तों। तो चलिए इसको किस प्रकार से हल किया जाता है आसानी से इसको देखेंगे दोस्तों। सबसे पहले हम देखेंगे कि ये क्या बात कर रहा है, चाबी, दरवाज़ा, ताला, कमरा, स्विच ऑन, यानी कि कमरे खोलने की बात कर रहे हैं, स्विच ऑन तक की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम जब कमरा खोलने की बात करेंगे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि दरवाजे पे पहुंचेंगे। कमरा खोलने के लिए क्या करेंगे, दरवाजे पे तो जाता है आदमी, तो सबसे पहले हम अपने दरवाजे पे जाएंगे। तो दरवाज़ा कितने नंबर पे, आपके दूसरे नंबर पे है दोस्तों। दरवाज़ा कितने नंबर पे है, आपके दूसरे नंबर पे। तो दरवाज़ा खोलने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, ताला, ताला के पास जाना पड़ेगा। ताला खोल, ताला खोलेंगे ना आप, तो ताला खोल, ताला किस नंबर पे है, आपके तीसरे नंबर पे। ताला किससे खोला जाता है, तो ताला खोलने के लिए आप क्या करेंगे, चाबी का प्रयोग करेंगे। चाबी, तो चाबी आपके कितने अक्षर पे है, एक नंबर पे आपकी चाबी होगी, ठीक है। अब जब आपने ताला, चाबी, दरवाज़ा पूरा खोल दिया, तब क्या करेंगे आप, कमरे के भीतर क्या करेंगे, प्रवेश करेंगे। तो चारवें नंबर पे कौन है, आपका कमरा है, ठीक हो गया। अब जब आप कमरे के भीतर प्रवेश करेंगे तो तब आप क्या करेंगे कि अपना जो लाइट स्विच ऑन है आपका, स्विच ऑन करेंगे। अपने लाइट को क्या करेंगे, स्विच ऑन करेंगे। तो स्विच ऑन कितने अक्षर पे है, पाँचवें नंबर पे आपके है स्विच ऑन का ऑप्शन है दोस्तों। अब देखिए दो तीन एक चार पाँच किस ऑप्शन में, तो दो तीन एक चार पाँच किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर डी में है दोस्तों। तो इसका सही सार्थक क्रम बनेगा दो तीन एक चार पाँच इसका बनेगा और डी इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो उम्मीद है कि जब सार्थक क्रम से जब प्रश्न बनेंगे तो आप इसी प्रकार से उनको हल करेंगे दोस्तों। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बार बार परीक्षा में पूछा जाता है इस प्रकार के प्रश्न। तो यदि आपने तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और हमारे वीडियो को लाइक भी करें और वीडियो को अधिक से अधिक दोस्तों प्लीज़ शेयर करें दोस्तों। जितने भी आपके स्टडी ग्रुप हैं उनमें इन वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करने की कोशिश करें दोस्तों, अनुरोध है हमारा आपसे।
तो ये प्रश्न पूछ रहा है कि निम्न प्रश्न का सही वेन आरेख बताइए। वेन आरेख किसका बना, बताना है? चोर, जज, अपराधी। चोर, जज, अपराधी का सही वेन आरेख हमें बताना कि इनमें से इसकी आकृति किसके समान बनेगी हमें बताना है। तो फिर मैं आपसे ये बोलूँगा कि इस वीडियो को यहीं पे रोक दें और पहले स्वयं से हल करने की कोशिश करें दोस्तों कि आपने सही किया या गलत किया। फिर वीडियो को देखें कि आपने सही किया या गलत किया। ठीक हो गया। तो चलिए हम इस प्रश्न, इस प्रश्न को भी आपको हल करवा देते हैं कि सही वेन आरेख इनका क्या होगा। अपराधी, जज, चोर का सही वेन आरेख। तो सबसे पहले हमने देखना है इसको, जब इस प्रकार के प्रश्न आते हैं तो गंभीरता से सोचें इन प्रश्न को, गंभीरता के, गंभीरता से इनको एक बार सोचें कि क्या ये पूछ रहा है। चोर, जज, अपराधी, तो इनमें सबसे मेन क्या है? मेन है इसमें अपराधी, क्योंकि अपराधी के अंतर्गत क्या आता है? चोर आता है। अपराधी के अंतर्गत क्या आता है? चोर। और अपराधी के अंतर्गत चोर आता है, पर अपराधी के अंतर्गत जज नहीं आता है। अपराधी के अंतर्गत आता है जज, जज अपराधी के अंतर्गत नहीं आएगा, चोर आता है जज के अंतर्गत। तो देखिए सबसे पहले हम देखेंगे कि ये आपका है कोई अपराधी, ठीक है। अपराधी के अंतर्गत क्या आता है? आपका चोर आता है। चोर किसके अंतर्गत आएगा? अपराध करने वाला ही चोर होगा ना, ठीक हो गया। तो अपराधी के अंतर्गत क्या आएगा? आपका चोर आएगा। अब ये आ गया आपका चोर। अब जो जज है वो अपराधी के अंतर्गत आएगा, वो अपराधी के अंतर्गत नहीं आएगा। अपराधी के अंतर्गत चोर आएगा परंतु जज नहीं आएगा। जज कहाँ आएगा? अलग से आएगा। वो न्याय दिलाने वाला होता है, जो जज होता है वो न्याय का प्रतीक माना जाता है जज को, तो जज होगा अलग से। तो देखिए इस प्रकार की आकृति किसमें बन रही है? ऑप्शन नंबर सी में बन रही है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो उम्मीद है कि जब इस प्रकार के प्रश्न परीक्षा में पूछे जाएं तो आप आसानी से उनको हल करने की कोशिश करेंगे दोस्तों, बिल्कुल सही आंसर दे पाएंगे दोस्तों आप। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न दोस्तों, बार बार परीक्षा में इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। अब देखिए दोस्तों ये प्रश्न किस प्रकार से हल किया जाता है। देखिए जब इस प्रकार के प्रश्न आते हैं तो एक बार इनको पूरा जोड़ना पड़ता है, कितने अक्षर हैं इनको काउंट करना पड़ता है पहले। तो देखिए इसमें कितने अक्षर हैं, एक दो तीन चार, जो ये डैश वाला भी है उसको भी हमें जोड़ना पड़ेगा। तो कितना हुआ, एक दो तीन चार, ये आपका पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। कितने अक्षर हैं दोस्तों इसमें? आपके सोलह अक्षर हैं। तो इसके अलग अलग जोड़ा बनाने पड़ता है आपको। जैसे पंद्रह आ गया तो आप तीन का जोड़ा बना सकते हैं, सोलह है तो हम इसमें कितने का जोड़ा बनाएंगे, चार का जोड़ा बनाएंगे, यानी कि चार चार का जोड़ा बनाएंगे। इसमें कितने का जोड़ा बनाएंगे दोस्तों, चार का जोड़ा। तो देखिए जब इस प्रकार के प्रश्न आते हैं तो किस प्रकार से हल किया जाता है, एक बार आप स्वयं से हल करने की कोशिश करें दोस्तों, ताकि जब इस प्रकार के प्रश्न आएंगे तो आप आसानी से हल करेंगे दोस्तों उनको।
तो चलिए दोस्तों आपको समझा देता हूँ कि इसमें हमें, हमारे पास कितने अक्षर आए थे, सोलह, और हम इसके कितने जोड़े बना रहे हैं, चार चार के जोड़े बना रहे हैं। तो सबसे पहले हम इसके जोड़े बना देंगे, तभी इनमें से एक आंसर इसका आ जाएगा दोस्तों। तो एक दो, एक दो तीन, ये आ गया आपका चार, फिर एक दो तीन चार, फिर एक दो तीन, ये आपका चार, और फिर एक दो तीन चार, ये हमारा कितने कितने का जोड़ा बना, चार चार का जोड़ा बना। अब देखिए कि इनमें से हमने सब पहले ये जो चार हैं तो इनमें हमने देखना है कि इन अक्षर के पहले बाद में कौन आ रहा है। तो हमने देखना है कि एक के पहले बाद में कौन आ रहा है। तो यहाँ पे जो डैश है यहाँ पे कौन सा संख्या आएगी, तो पहले हम यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे डबल ए है, यहाँ पे डबल ए है। तो यहाँ पे क्या आएगा, एक के बाद क्या आएगा, ए ई आएगा, क्या आएगा आपका, ए आएगा। तो यहाँ पे क्या आ गया आपका ए। फिर हमने देखना है कि बी के बाद क्या आ रहा है, तो बी के बाद, बी के बाद सी आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, बी के बाद सी, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, बी के बाद सी कर देंगे। अब देखिए सी के बाद क्या है, तो सी के बाद यहाँ भी ए है और यहाँ भी क्या आ रहा है, ए आ रहा है। तो सी के बाद आपने यहाँ क्या करेंगे, क्या करेंगे आप, ए करेंगे। अब सी से पहले क्या है, डबल ए सी, सी से पहले क्या है आपका बी, तो यहाँ पे आए, आएगा आपका बी। अब देखिए इसका क्या क्रम, क्रम बन रहा है, ए सी ए बी, ये आपका ए हो गया, ये सी हो गया, ये ए हो गया और ये बी हो गया। तो ए सी ए बी इसका सही क्रम बन रहा है दोस्तों। अब ए सी ए बी किस ऑप्शन में, तो ए सी ए बी आपके ऑप्शन नंबर सी में, तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। अब ऊपर देखिए कि इसका सही क्रम क्या बनना था, इसका बनना था B C double A, B C double A, B C double A, B C double A, B C double A. तो इस प्रकार से इसको हल किया जाता है दोस्तों परीक्षा में, आसानी से चुटकियों में इस प्रकार से इस प्रकार के प्रश्नों को हल किया जाता है। जब इसके अलग-अलग जोड़ा बनाएंगे तो तब आप इसको फटक से कर पाएंगे दोस्तों। तो उम्मीद है कि आप इस प्रकार के प्रश्न को भी आसानी से समझ गए होंगे दोस्तों। इस प्रकार के प्रश्न आते हैं तो आप उनको हल करेंगे। अगले प्रश्न की ओर चलते दोस्तों। ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार बार परीक्षा में पूछा जाता है दोस्तों, I S P C S में ये बार बार पूछा जाता है कि दिए गए प्रश्नों में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। लुप्त संख्या ज्ञात करना है हमने कि इसमें जो लुप्त संख्या है उनको देखना है। लुप्त संख्या यानी कि जो ये प्रश्नवाचक चिन्ह है उसमें कौन सी संख्या आएगी वो हमें बताना है। तो सबसे पहले देखिए जब इस प्रकार के प्रश्न आते हैं तो या तो इस, इस तरफ इसको हल किया जाता है या तो इस तरफ हल किया जाता है, यानी कि जहां अधिक संख्या आपको दिखेगी उस साइड से ये प्रश्न हल करने की कोशिश करेंगे दोस्तों आप। तो इसमें जो ब-, बड़ी संख्या है आपकी नीचे की साइड दिख रही है दोस्तों, क्योंकि यहाँ तेईस है, यहाँ एक सौ पंद्रह है, यहाँ पे सत्तावन है, तो यानी कि जो ये प्रश्न आपका नीचे की साइड से हल हो गया है दोस्तों।
तो देखिए सबसे पहले अगर हम इसको काउंट करते हैं कि 11 प्लस छः करते हैं तो 11 प्लस छः कितना होता है आपका सत्रह होता है। यहाँ कितना है आपका तेईस है, तो ये भी आपका गलत हो गया। पैंतीस और पैंता पैंतीस और पैंतालीस को अगर हल करते हैं तो यहाँ पे आपका अस्सी आता है, यहाँ पे जबकि ज़्यादा है, तो इसका मतलब ये इस प्रकार से भी हल नहीं होगा। तो देखिए इसको किस प्रकार से हल करेंगे। तो फिर मैं आपसे यही बोलूँगा कि इस वीडियो को यहीं पे रोक दें और एक बार स्वयं से हल करने की कोशिश करें दोस्तों, क्योंकि जब आदमी स्वयं से हल करता है तभी उसको मालूम चलता है कि मैं किस गहराई के भीतर हूँ। क्योंकि अगर मैं आपको तुरंत बताता हूँ आंसर तो आप फिर इसको आसानी से समझ पाएंगे, और यदि पहले स्वयं से हल करेंगे तो तब आप अपना माइंड लगाएंगे, रीजनिंग का सही रीजनिंग माइंड लगाएंगे आप, फिर उसका सही आंसर आप दे पाएंगे दोस्तों। तो चलिए इसका सही आंसर आपको बता देता हूँ कि 11 और 6 को जोड़ेंगे तो 23 इसका नहीं हो पाएगा, परंतु यदि हम इस 11 में इस 6 का डबल करेंगे, 6 का डबल कितना होगा होगा 6 का डबल होगा 12, छः दूनी कितना होता है बारह होता है ना। तो ग्यारह में अगर हम इसको बारह को डबल कर, इस छः का डबल कर देंगे तो कितना होगा, ग्यारह छः कितना होगा तेईस होगा। ग्यारह छः कितना होता है तेईस, तो ये क्या हो गया आपके यहाँ पे तेईस आ गया दोस्तों, सही आ गया, आ गया यहाँ पे तेईस। यहाँ पे हमने क्या किया कि जो ये छः था इसका क्या किया डबल किया, इस ग्यारह में हमने छः का डबल किया तो कितना आया आंसर आपका तेईस आया। अब देखिए दोस्तों इसको इसी प्रकार से करते हैं। इस पैंतालीस यहाँ पे क्या है आपका पैंतालीस है, और पैंतालीस में इस पैंतीस का भी क्या करें डबल कर दें, तो पैंतीस का डबल कितना होता है, पैंतीस का डबल होता है सत्तर, पैंतीस दूना कितना होता है सत्तर होता है, और पैंतीस से सत्तर कितना होता है आपका एक सौ पंद्रह होता है दोस्तों। पैंतीस पैंतालीस और सत्तर कितना होता है एक सौ पंद्रह, तो यहाँ पे क्या आ गया आपका एक सौ पंद्रह आ गया दोस्तों। तो देखिए छः का भी हमने डबल किया, पैंतीस का भी डबल किया, तो पच जो ये पच्चीस है इसका भी हम क्या करेंगे डबल करेंगे, तो पच्चीस का डबल कितना होता है आपका पचास होता है दोस्तों। अब यहाँ पे क्या है सत्तावन लिखा हुआ है, सत्तावन, तो यदि हम इस पचास में इस आठ को जोड़ेंगे तो कितना होगा अट्ठावन हो जाएगा। पचास और आठ कितना होता है अट्ठावन, हमें लाना है सत्तावन लाना है। तो यदि हम पचास में इस सात को जोड़ते हैं तो पचास से सात कितना होता है सत्तावन होता है दोस्तों। तो यहाँ पे क्या है सत्तावन। तो अब आप आसानी से समझ गए होंगे कि ऑप्शन जो ये क्वेश्चन मार्क पे है यहाँ पे कौन सी संख्या आएगी, तो यहाँ पे आपकी सात आएगी दोस्तों। क्या आएगी सात आएगी, क्योंकि जो पच्चीस का डबल कितना हुआ सत्तर, पच्चीस का डबल हुआ पचास, पचास में हमने सात को ऐड किया तो सत्तावन हुआ दोस्तों। और यहाँ पे क्या है आपका सत्तावन आंसर है दोस्तों। तो इसका सही आंसर आपका सात हो जाएगा। सही आंसर क्या हो जाएगा सात। तो उम्मीद है आप आसानी से समझ गए होंगे इस प्रकार के प्रश्न को। यदि इस प्रकार के प्रश्न भी आपकी आ, किसी भी एग्जाम में पूछे जाते हैं तो आप आसानी से हल कर पाएंगे दोस्तों। तो फिर एक बार मैं आपको कहूँगा कि यदि हमारे हमारा चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें दोस्तों।
अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न दोस्तों, बार बार परीक्षा में पूछा जाता है। ये कह रहा है कि यदि कंप्यूटर को कंप्यूटर को सोलह, कंप्यूटर बराबर सोलह तथा फादर बराबर बारह हो तो फ़ोन बराबर क्या है आएगा, क्वेश्चन मार्क पे आपने लाना है। ठीक हो गया। कंप्यूटर बराबर कितना हुआ, सोलह हुआ, फादर बराबर बारह हुआ तो फ़ोन बराबर क्या होगा, ये आपने इस क्वेश्चन मार्क पे बताने की, क्वेश्चन मार्क पे फ़ोन बराबर क्या आएगा। तो देखिए दोस्तों, फिर से यही कहूँगा कि इस वीडियो को यहीं पर रोक दें और स्वयं से हल करने की कोशिश करें, तभी आप जल्द से जल्द रीजनिंग सीख पाएंगे दोस्तों। अन्यथा रीजनिंग सीखना बहुत ही टफ हो जाएगा दोस्तों आपके लिए, यदि आप स्वयं से हल नहीं करेंगे दोस्तों। तो चलिए इसको किस प्रकार से आसानी से हल किया जाता है दोस्तों। इसमें कितने अक्षर हैं आपके, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, कितने हैं, आठ अक्षर हैं। तो यहाँ क्या लिखा हुआ, सोलह लिखा हुआ दोस्तों। कितने लिखा जाना था, आठ लिखा जाना था, परंतु यहाँ कितने हैं, सोलह। तो यदि में हम क्या करेंगे, आठ प्लस आठ करेंगे तो कितना आएगा, सोलह। आठ दूनी कितना होता है, सोलह होता है। तो यहाँ पे क्या लिखा गया, सोलह। अब देखिए दोस्तों, फादर, फादर में कितने अक्षर हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, कितने अक्षर हैं, छः। और यहाँ की कितना लिखा हुआ, बारह। तो यदि हम छः प्लस छः करेंगे तो छः छः कितना होता है आपका, बारह होता है दोस्तों। यहाँ कितना हो गया, बारह। तो उसी प्रकार हमने अब फ़ोन को भी लिखना आसानी से हो गया अब हमारे पास। फ़ोन में कितने अक्षर हैं आपके, एक दो तीन चार पाँच अक्षर हैं। कितने अक्षर हैं आपके, पाँच। तो पाँच प्लस पाँच करेंगे तो कितना आएगा, दस हो जाएगा दोस्तों। कितना हो जाएगा, दस। और दस किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर सी में आपका दस है दोस्तों। इसमें हमने क्या किया, डबल किया, जैसे कि आठ का डबल किया तो सोलह, छः का डबल किया तो बारह, पाँच का डबल किया तो आपका हुआ कितना, दस। पाँच दूनी दस, छः दूनी बारह, आठ दूनी सोलह। ठीक हो गया दोस्तों। जितने अक्षर है उसका डबल किया तो आपका आंसर आ जाएगा। तो फ़ोन बराबर कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा दोस्तों। तो क्वेश्चन मार्क पे आपका आएगा दस। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बार बार परीक्षा में पूछा जाता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ये बार बार परीक्षा में पूछे जाने की संभावना बनी रहती है। ये प्रश्न आपका आता ही आता है परीक्षा में। ये प्रश्न पूछ रहा है कि कमल ने हरि का परिचय कराते हुए कहा, वह मेरे पिता के पिता की पुत्री पोत्री का पति है। हरि का कमल से क्या रिश्ता है, ये आपको बताना है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। एक बार इस वीडियो को यहीं पर रोकिए, स्वयं से हल करने की कोशिश करें ताकि आप आसानी से इसका आंसर बता पाएँ दोस्तों। ये पूछ रहा है कि कमल ने हरि कमल ने हरि का परिचय कराते हुए कहा कि वह मेरे पिता के पिता की पुत्री का पति है। तो कमल ने हरि का परिचय कराते हुए कहा, तो इसको स्वयं पे लें। जब ये प्रश्न इस प्रकार के प्रश्न आते हैं तो एक बार इसको स्वयं पे जब आप लेंगे तो तभी आप इसका सही आंसर दे पाएंगे दोस्तों। तो कमल ने हरि का परिचय कराते हुए कहा, तो कमल तो कमल यानी कि स्वयं मैं अपने आप को मानता हूँ, कमल जो है मैं अपने आप पे लेता हूँ इसको, तो कमल यानी कि मैं अपने आप को कमल मान रहा हूँ। क्या मान रहा हूँ? कमल कौन हो गया? मैं हो गया कमल। अब मैं क्या कर रहा हूँ कि हरि का परिचय दे रहा हूँ। किसका परिचय दे रहा हूँ? इस हरि का। इस हरि को मैं अलग करता हूँ दोस्तों, अभी हरि का परिचय दे रहा हूँ। कमल ने हरि का परिचय कराते हुए, यानी कि मैंने हरि का परिचय कराते हुए कहा कि वह मेरे पिता, वह मेरे पिता, तो मैं परिचय कर रहा हूँ, करा रहा हूँ और मैं अपने आप को बोल रहा हूँ कि वह मेरे पिता। मेरे पिता कौन हो जाएंगे? मेरे पिता मेरे पिता ही होंगे। क्या होंगे? मेरा पिता हो जाएगा मेरे पिता। तो ये कह रहा है कि वह मेरे पिता के पिता, मेरे पिता के पिता क्या होगा? मेरे दादाजी हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? दादाजी। मेरे पिता के पिता की पोत्री, पिता के पिता की पोत्री यानी कि मेरे दादाजी की पोत्री क्या होगी? मेरी बहन होगी। क्या हो जाएगी? मेरी बहन। क्योंकि मेरे दादाजी की पोत्री क्या होगी? मेरी बहन ही तो होगी, मेरी बहन हो जाएगी। तो ये कह रहा है, कमल कह रहा है कि हरि क्या है कि मेरे पिता के पिता की पोत्री का पति है। पोत्री का क्या है? पति है। कौन? हरि। हरि क्या है? पति है किसका? कि पिता के पिता की पोत्री का। तो पोत्री का पिता पति कौन हो जाएगा? जीजा। कौन हो जाएगा हमारा? जीजा हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा? जीजा। तो अब देखिए दोस्तों, इसको सही एक बार दोबारा मैं आपको बता देता हूँ कि कमल ने हरि का परिचय देते हुए कहा, यानी कि मैं हरि का परिचय दे रहा हूँ, इस हरि का परिचय दे रहा हूँ कि वह मेरे पिता के पिता, मेरे पिता के पिता कौन हो, मेरे तो पिता हो गए, मेरे पिता, ये मेरे पिता हो गए, के पिता मेरे दादाजी हो गए, की पोत्री मेरी बहन होगी, के पति हैं, कौन है मेरे पति? पति हरि हैं। किसके पति? मेरे बहन के। तो ये मेरे क्या हो जाएगा? जीजा हो जाएगा। ठीक हो गया दोस्तों, क्या हो जाएगा? जीजा। हरि क्या हो जाएगा हमारा? जीजा हो जाएगा। अब जीजा किस ऑप्शन में? ऑप्शन नंबर सी में। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो उम्मीद है कि जब इस प्रकार के प्रश्न आएंगे तो आप इसको इसी प्रकार से हल कर पाएंगे दोस्तों, क्योंकि जब इस प्रकार के प्रश्न आते हैं दोस्तों तो एक बार इसको स्वयं पे लेना पड़ता है। जब तक आप इसको स्वयं से हल नहीं करेंगे तब तक आप इसको हल नहीं कर पाएंगे दोस्तों। रिश्ता वाला जो क्वेश्चन आता है तो अपने आप को मानो, कोई भी व्यक्ति है तो पहले अपने आप को मानो और अपने रिश्ते पे उनको ढूंढो, तभी इसका सही आंसर मिलता है दोस्तों। तो उम्मीद है आपको मेरा पढ़ाया हुआ अच्छा लगा होगा। यदि आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और इस वीडियो को इतना फैलाओ दोस्तों कि जितने भी ग्रुप हैं तो उन तक ये वीडियो पहुंच पाएँ, ताकि हमारे व्यूज़ अधिक से अधिक मिल पाएँ और हमसे अधिक से अधिक लोग जुड़ पाएँ दोस्तों। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।